नमबर दो, सौर मंडल प्रश्ण एक, प्रथम्था सौर मंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेक किस विद्वान को है? A. गैलीलियो, B. स्ट्रेबो, C. कॉपरनिकस, D. केपलर, उत्तर है C. कॉपरनिकस प्रश्ण दो, सूरि के चारों और घूमने वाले खगोली पिंड क्या कहलाते हैं? A. ग्रह, B. उपग्रह, C. चुद्र ग्रह, D. पुछलतारा उत्तर है A. ग्रह प्रश्न तीन, किसी ग्रह के चारो और परिक्रमा करने वाले छोटे आकाशी पिंड को क्या कहते हैं? A. ग्रह, B. उपग्रह, C. चुद्र ग्रह, D. सौर तारा, उत्तर है B. उपग्रह प्रश्न चार, ग्रहों की गती का नियम किसने प्रतिपादित किया? A. न्यूटन, B. केपलर, C. कॉपर्निकस, D. गैलीलियो, उत्तर है B. केपलर प्रश्न पाँच, सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? A. आठ, B. नौ, C. दस, D. ग्यारह, उत्तर है A. आठ प्रश्न 6, सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा क्रम सही है? उत्तर है A. बुद्ध शुक्र पृत्वी मंगल प्रश्न साथ पृत्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का निम्न में से कौन सा क्रम सही है? A. मंगल शुक्र बुद्ध पृत्तर है B. शुक्र मंगल बुद्ध पृत्तर है प्रश्न आठ आकार के अनुसार सौर मंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम है A. ब्रहस्पती शनी आरून वरून प्रित्वी शुक्र मंगल एवं बुद्ध B. ब्रहस्पती शनी आरून आरून प्रित्वी शुक्र मंगल एवं बुद्ध C. ब्रहस्पती शनी आरून वरून प्रित्वी बुद्ध मंगल एवं शुक्र प्रश्ण 9. उपग्रहों की संख्या के आधार पर 100 मंडल के ग्रहों का सही अवरोही क्रम है उत्तर है प्रश्न 10 सूर के चारों और चक्कर लगाते ग्रह का वेग अ नियत रहता है बी अधिक्तम होता है जब सूर के समीप होता है प्रश्न 11 अंतरिक्ष में कुल कितने तारा मंडल है अ उत्तर है प्रश्न 12 निक्स उलंपिया कोलंपस परवत किस ग्रह पर इस्थित है अ बुद्ध, बी शुक्र, सी प्रित्वी, डी मंगल उत्तर है डी मंगल प्रश्न 13 पार्थिव ग्रहों की संख्या कितनी है अ तीन, बी चार, सी पांच, डी छे उत्तर है बी चार प्रश्न 14 निम्लिकित में से कौन एक पार्थिव ग्रह नहीं है अ बुद्ध, बी शुक्र, सी मंगल, डी शनी उत्तर है डी शनी प्रश्न 15 वाह ग्रह या ब्रहस्पती सदर्श ग्रहों की संख्या कितनी है अ छे, बी पांच, सी चार, डी तीन उत्तर है बी पांच प्रश्न 16 ब्रहस्पती सदर्श ग्रहों में सम्मिलित नहीं है अ शनी, बी अरुण, सी वरुण, डी मंगल उत्तर है डी मंगल प्रशन सत्रा निम्लिखित में से किन दो ग्रहों को छोड़ कर शेश सभी ग्रह सूर के चारों और वामा वर्त घूमते हैं A. बुद्ध औ शुक्र B. पृत्वी और शुक्र C. अरुन और वरुन D. शुक्र और अरुन उत्तर है दी शुक्र और अरुन प्रश्न अठारा, सौर मंडल का जन्व दाता किसे कहा जाता है? A. सूर्य को, B. पृत्वी को, C. ब्रहस्पति को, D. शनी को, उत्तर है A. सूर्य को प्रश्न उन्निस, ब्रह्मान्ड में विस्फोटी तारा कहलाती है A. धूमकेतू, B. उलका, C. लुबधक, D. कलाक, E. अभिनवतारा उत्तर है E. अभिनवतारा प्रश्न बीस, सौर मंडल की खोज किसने की? A. कॉपर निकस, B. केपलर, C. आरिभट, D. न्यूटन उत्तर है A. कॉपर निकस प्रश्न 21, निमलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है जिसे प्राचीन भारतिय ग्रह मानते थे? A. सूर्य, B. मंगल, C. शुक्र, D. शनी उत्तर है A. सूर्य प्रश्न 22, सूर्य के संगठन में सहायक गैस है A. ओक्सीजन और कार्बन डाइयोकसाइड B. हीलियम और ओक्सीजन C. हीलियम और नाइट्रोजन D. हाइड्रोजन और हीलियम उत्तर है D. हाइड्रोजन और हीलियम प्रश्न 23, सूर्य के मद्य भाग को क्या कहा जाता है A. समताप मंडल B. प्रकाश मंडल C. वर्ण मंडल D. इस्थल मंडल उत्तर है B, प्रकाश मंडल प्रशन 24, सूर्य के उपर के भाग को क्या कहा जाता है? A, अधो मंडल, B, प्रकाश मंडल, C, वरड़ मंडल, D, समताप मंडल उत्तर है C, वरड़ मंडल प्रशन 25, सूर्य सदव पूर्व में निकलता है क्योंकि A. पृत्वी पश्चिम से पूर्व की और घूमती है B. पृत्वी पूर्व से पश्चिम की और घूमती है C. ये पूर्व में इस्थित है D. इनमें से सभी उत्तर है A. पृत्वी पश्चिम से पूर्व की और घूमती है प्रशन 26 नार्वे में अर्धरात्री के समय सूर्य कब दिखाई देता है A. 21 मार्श B. 23 सितंबर C. 21 जून D. 22 दिसंबर उत्तर है C. 21 जून प्रशन 27 एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से अधिक्तम दूरी को क्या कहा जाता है A. उपसौर B. अपसौर C. अपोजी D. पेरीजी उत्तर है B. अपसौर प्रशन 28 एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से निउन्तम दूरी को क्या कहा जाता है A. उपसौर B. अपसौर C. अपोजी D. पेरीजी उत्तर है A. उपसौर प्रशन 29 प्राचीन भारतिये जयोतिश शास्तर में निम्न में से किसे एक ग्रह के रूप में मानेता प्राप्त थी A. यम B. ब्रहस्पती C. सूर्य D. मंगल उत्तर है C. सूर्य प्रशन 30 सूर्य के धरातल का तापमान लगभग कितना होता है A. 3000 डिग्री सेल्सियस B. 5000 डिग्री सेल्सियस C. 4000 डिग्री सेल्सियस D. 6000 डिग्री सेल्सियस उत्तर है D. 6000 डिग्री सेल्सियस प्रिष्ट 270 प्रशन 31 मध्य रात्री का सूर्य किस छेत्र में दिखाई देता है A. भूमद्य साग्रिय छेत्र में B. भूमद्य रेखी छेत्र में C. Arctic छेतर में D. Japan से पूर्व के छेतर में उत्तर है C. Arctic छेतर में प्रश्न 32 सूर्य में काला धबा क्या है? A. सूर्य में एक बड़ा काला छेद है B. दिन के दोरान धब्बे उर्जा के स्रोत होते हैं C. धब्बे वे इस्थान है जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ है D. इन में से कोई नहीं उत्तर है C. धब्बे वे इस्थान है जो प्रकाश उत्सर्जित करने में असमर्थ है प्रश्ण 33, सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? A. 71%, B. 61%, C. 75%, D. 54%, उत्तर है A. 71% प्रश्ण 34, निमलिखित में से कौन एक तारा है? A. चंद्रमा, B. शुक्र, C. पृत्वी, D. सूर्य, उत्तर है D. सूर्य प्रश्ण 35, सूर प्रस्टेप पर लगभग कितना ताप मान होता है? A. 800 डिग्री Celsius, B. 600 डिग्री Celsius, C. 6,000 डिग्री Celsius, D. 1000 डिग्री Celsius, उत्तर है C. 6,000 डिग्री Celsius प्रश्न चतिस, सूर्य के सबसे दूर ग्रह कौन सा है? A. प्लूटो, B. बुद्ध, C. ब्रहस्पती, D. वरुण उत्तर है D. वरुण प्रश्न चतिस, सूर्य प्रकाश धर्ती तक पहुँचने में कितने मिनट लेता है? A. 8.3, B. 7.3, C. 9.4, D. 10 उत्तर है A. 8.3, प्रश्न 38, कौन सा अग्रह सूर्य के सबसे निकट इस्थित है? A. मंगल, B. बुद्ध, C. शुक्र, D. प्रित्वी, उत्तर है B. बुद्ध प्रश्न 49, बुद्ध सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? A. 88 दिन, B. 76 दिन, C. 80 दिन, D. 66 दिन, उत्तर है A. 88 दिन प्रश्न 40, किस ग्रह में चंद्रमा की तरह कलाय होती है? A. मंगल, B. बुद्ध, C. ब्रहस्पति, D. शनी, उत्तर है B. बुद्ध प्रश्न 41, दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं, वे हैं A. प्रिथ्वी और ब्रहस्पति, B. बुद्ध और शुक्र, C. शुक्र और शनी, D. शुक्र और मंगल, उत्तर है B. बुद्ध और शुक्र प्रश्न 42, निमलिकित में से कौन सा ग्रह सूरी का चक्र सबसे कम समय में लगाता है? A. बुद्ध, B. शुक्र, C. प्रिथ्वी, D. मंगल, उत्तर है A. बुद्ध प्रश्न 43. सबसे तीवर गती से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह है A. बुध, B. पृत्वी, C. ब्रहस्पती, D. शनी, उत्तर है A. बुध प्रश्न 44. निमलिखित में से किस ग्रह की परिभ्रमण गती सबसे अधिक है? A. बुध, B. शुक्र, C. मंगल, D. ब्रहस्पती, उत्तर है A. बुध प्रश्न 45. निमलिखित में से किस ग्रह का अक्षिय जुकाओ सबसे अधिक है? A. पृत्वी, B. बुध, C. पूटो, D. शनी, उत्तर है B. बुध प्रश्न 46. चंद्रमा के सद्रश्ट दिखाई देने वाला ग्रह है? A. बुध, B. शुक्र, C. मंगल, D. वरुण, उत्तर है A. बुध प्रश्न 47. सौर मंडल का अत्यधिक तीवर ग्रह कौन है? A. शुक्र, B. बुध, C. शनी, D. पृत्वी, उत्तर है B. बुध प्रश्न 48. निम्लिकित में से किस ग्रह को पृत्वी की बहन कहा जाता है? A. बुध, B. शुक्र, C. मंगल, D. ब्रहस्पती उत्तर है B. शुक्र प्रश्न 49. किस ग्रह को शाम का तारा कहा जाता है? A. मंगल, B. शुक्र, C. पृत्वी, D. बुध उत्तर है B. शुक्र प्रश्न पचास निमलिकित में से कौन सबसे चमकदार ग्रह है? A. मरकरी B. वीनस C. मार्स D. नेप्श्यून उत्तर है B. वीनस प्रश्न इक्यावन सूर्य तथा पृत्वी के निकट्तम ग्रह क्रमशा कौन से है? A. बुध तथा शुक्र B. शुक्र तथा बुध C. बुध तथा मंगल D. बुध तथा ब्रहस्पती उत्तर है A. बुध तथा शुक्र प्रश्न बावन यूरोब वासी किस ग्रह की पुजा देवी के रूप में करते थे? A. शुक्र B. पृत्वी C. मंगल D. बुध उत्तर है A. शुक्र प्रश्न तिरपन सौर मंडल का सरवाधिक गर्म ग्रह कौन है? A. बुध B. मंगल C. शुक्र D. पृत्वी उत्तर है C. शुक्र प्रश्न चववन पृत्वी के निकटतम दूरी पर इस्थित ग्रह है A. बुध B. शुक्र C. मंगल D. बृत्तर है C. मंगल प्रश्न पच्पन निमलिखित में से किस ग्रह को सुभय का तारा कहा जाता है? A. मंगल B. बृत्तर C. शुक्र D. शनी उत्तर है C. शुक्र प्रश्न चप्पन निमलिखित ग्रहों में से किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है A. बुद्ध, B. शुक्र, C. भ्रहस्पति, D. शनी उत्तर है B. शुक्र प्रश्ण 57 बिना उपग्रह वाले ग्रह हैं बुद्ध और शनी, B. बुद्ध और शुक्र, C. बुद्ध और मंगल, D. मंगल और शुक्र उत्तर है B. बुद्ध और शुक्र प्रश्ण 58 निमलिखित में से किस ग्रह की कक्षा प्रित्वी के सबसे अधिक नस्दीक है A. शनी, B. बुध, C. ब्रहस्पती, D. शुक्र, उत्तर है D. शुक्र प्रश्न 69, वे कौन से ग्रह हैं जिनके चारों और परिक्रमा करने वाले उपग्रह नहीं है A. मंगल और शुक्र, B. बुध और शुक्र, C. मंगल और बुध, D. नेप्ट्यून और यूरेनस उत्तर है B. बुध और शुक्र प्रश्न 60, सबसे अधिक चमकने वाला ग्रह है A. शुक्र, B. बुध, C. मंगल, D. शनी उत्तर है A. शुक्र प्रश्न 61, प्रित्वी की आकरती सर्वोत्तम ढंग से किस शब्द से इस्पष्ट की जा सकती है A. चतुषफलक से, B. नारंगी से, C. विश्वत रेखा से, D. लगध्वक्ष गोलाब से उत्तर है D. लगध्वक्ष गोलाब से प्रश्न 62, प्रित्वी सूर्य के परित्व, अपनी कक्षा में लगभग किस गती से चक्कर लगाती है A. पांश डिग्री प्रतिदिन, B. दो डिग्री प्रतिदिन, C. दशमलो एक डिग्री प्रतिदिन, D. तीन डिग्री प्रतिदिन उत्तर है C. दशमलो एक डिग्री प्रतिदिन प्रश्न 63 प्रित्वी के भ्रमण की गती है A. 28 किलो मीटर प्रति मिनट B. 31 किलो मीटर प्रति मिनट C. 25 किलो मीटर प्रति मिनट D. 49.5 किलो मीटर प्रति मिनट उत्तर है A. 28 किलो मीटर प्रति मिनट प्रश्न 65 भुमद्य रेखा पर प्रित्वी का व्यास है लगभग A. 25,000 km, B. 20,000 km, C. 12,800 km, D. 6,400 km, उत्तर है C. 12,800 km, प्रिष्ट 271, प्रश्न चाचच, सूर्य की परिक्रमा के दौरान प्रित्वी सूर्य से अधिक्तम दूरी पर किस महीने में होती है? A. March, B. July, C. September, D. January, उत्तर है B. July, प्रिष्ट 28, प्रित्वी की उपस और इस्तिती किस महीने में होती है? A. June, B. January, C. September, D. March, उत्तर है B. January, प्रिष्ट 68, रित्वे क्यों होती है? A. प्रित्वी के अपने अक्ष पर घूंडन के कारण, B. प्रित्वी के सूर्य के चारों और परिभ्रमण के कारण, C. प्रित्वी के अक्ष के जुकाओ के कारण, D. प्रित्वी की आक्रिती के कारण, उत्तर है B. प्रित्वी के सूर्य के चारों और परिभ्रमण के कारण, प्रश्न उनहत्तर गुलाब प्रित्वी धुरों पर चप्टी होती है यह इस तथ्य से इसपस्ट सिद्ध होता है प्रित्वी का भार धुरों पर सर्वाधिक तथा विश्वत रेखा पर निवंतम होता है प्रश्न सत्तर प्रित्वी अपने अक्ष पर घूमती है A. पूर्व से पश्चिम B. पश्चिम से पूर्व C. उत्तर से दक्षिण D. दक्षिण से उत्तर उत्तर है B. पश्चिम से पूर्व प्रश्न 71 आकार की द्रिष्टी से सौर मंडल में प्रित्वी का कौन सा इस्थान है? A. 3, B. 4, C. 5, D. 6, उत्तर है C. 5 प्रश्न बहत्तर नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है A. मंगल, B. शुक्र, C. प्रित्वी, D. यूरेनस उत्तर है C. प्रित्वी प्रश्न तिहत्तर A. मंगल और ब्रहस्पती, B. बुद्ध और शुक्र, C. शुक्र और शनी, D. मंगल और शुक्र उत्तर है D. मंगल और शुक्र प्रश्न चोहत्तर सूर्य और प्रित्वी के मध्य नियूंतम धूरी होती है A. बाइस दिसंबर को, B. इकिस जून को, C. बाइस सितंबर को, D. तीन जन्वरी को उत्तर है D. तीन जन्वरी को प्रश्न पच्छत्तर सूर्य और प्रित्वी के मध्य अधिक्तम दूरी होती है A. चार जूलाई, B. तीन जन्वरी, C. बाइस दिसंबर, D. तेईस सितंबर उत्तर है A. चार जूलाई प्रश्न पच्छत्तर प्रित्वी सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा करती है लगभग A. 365.1 दो दिन मे B. 365.25 दिन मे C. 365.50 दिन मे D. 365.75 दिन मे उत्तर है B. 365.25 दिन मे प्रश्न सतत्तर प्रित्वी का प्राकृतिक उपग्रह है A. आरिभट, B. रोहिडी, C. चंद्रमा, D. मंगल उत्तर है C. चंद्रमा प्रश्न अठत्तर दिन वा रात होने का कारण है A. प्रित्वी का अपने अक्ष पर घूनन B. प्रित्वी की सापेक्ष सूर्य की गती C. प्रित्वी के अक्ष का जुकाओ D. सूर्य के चारों और प्रित्वी का परिभ्रमण उत्तर है A. प्रित्वी का अपने अक्ष पर घूनन प्रश्न 89 सूर्य के अत्रिक्त निकट्तम सितारे से प्रकाश प्रित्वी तक पहुचता है A. 4.2 सेकंड B. 42 सेकंड C. 4.2 वर्ष D. 42 वर्ष उत्तर है C. 4.2 वर्ष प्रश्न 80 सूर्य से प्रित्वी की दूरी है A. 149 मिलियन किलो मीटर B. 150 मिलियन किलो मीटर C. 227 मिलियन किलो मीटर D. 300 मिलियन किलो मीटर उत्तर है A. 149 मिलियन किलो मीटर प्रश्न 81 प्रित्वी अपनी धूरी पर घूमती है A. 23 गंटे 51 मिनट 12 सेकंड B. 23 गंटे 56 मिनट 4 सेकंड C. 23 गंटे 56 मिनट 12 सेकंड D. 24 गंटे 11 मिनट 49 सेकंड उत्तर है B. 23 गंटे 56 मिनट 4 सेकंड प्रश्न 82 पृत्वी पर दिन रात की अवधी समान होती है A. दृूओं पर B. भूमद रेखा पर C. मकर रेखा पर D. करक रेखा पर उत्तर है B. भूमद रेखा पर प्रश्न 83 एक्विनोक्स का तात्पर है वो होती थी जब A. दिन और रात समान आवधी के होते है B. रात की अपेक्षा दिन लंबे होते है C. दिन की अपेक्षा रात लंबी होती है D. वर्ष के सबसे छोटे दिन एवं सबसे छोटी रात होती है उत्तर है A. दिन और रात समान आवधी के होते है प्रश्न 84 दक्षणी गोलार्द में सबसे लंबा दिन कब होता है A. 21 जून B. 23 सितंबर C. 21 मार्च D. 22 दिसंबर उत्तर है D. 22 दिसंबर प्रश्न 85 भूक अक्ष तल पर भूक अक्ष का जुकाओ है A. 90 डिगरी B. 35 दिगरी C. 0 डिगरी D. 65 दिगरी उत्तर है D. 65 दिगरी प्रश्न 86 प्रित्वी के उपग्रहों की संख्या कितनी है A. 0 B. 1 C. 2 D. 8 उत्तर है B. 1 प्रश्न 87 21 जून को दिन का प्रकाश उत्तरी धुरूप पर दिखाई देता है A. 0 गंटे B. 12 गंटे C. 18 गंटे D. 24 गंटे उत्तर है D. 24 गंटे प्रश्न 88 प्रित्वी के सबसे निकट इस्थित ग्रह है A. बुद्ध B. शुक्र C. ब्रहस्पति D. मंगल उत्तर है B. शुक्र प्रश्न 89 दूरी की दृष्टी से तृतीय क्रम में कौन सग्रह है A. बुद्ध B. शुक्र C. प्रित्वी D. मंगल उत्तर है C. प्रित्वी प्रश्न 90 प्रित्वी अपने परिक्रमण मार्ग पर परिक्रमा करते हुए अपने अक्ष द्वारा कक्षतल पर कितने डिगरी का कोड बनाती है A. 23 डिगरी B. 6.6 डिगरी C. 90 डिगरी D. 0 डिगरी उत्तर है B. 6.6 डिगरी प्रश्न 91 निम्ण में से किन तित्थियों को सूर्य की किरने विश्वत रेखा पर सीधी पड़ती है A. वर्षभर B. 21 मार्च C. 23 सितंबर D. 21 मार्च तथा 23 सितंबर उत्तर है D. 21 मार्च तथा 23 सितंबर प्रश्न बाननबे निमलिकित में से कौन सा तारा पृत्वी के सरवाधिक समीप है? A. धुरुफतारा B. एलफा सेंचुरी C. सूर्य D. लुबधग उत्तर है C. सूर्य प्रश्न तिराननबे ये किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौर मंडल का केंद्र है और प्रित्वी उसकी परिक्रमा करती है? A. निूटन B. गैलीलियो C. पाडिनी D. कॉपर्निकस उत्तर है D. कॉपर्निकस प्रश्न चौराननबे प्रित्वी को गोलाकार बताने वाला प्रत्थम विद्वान था? A. अरस्तू B. कॉपर्निकस C. केपलर D. पाइथागोरस उत्तर है D. पाइथागोरस प्रिष्ट 272 प्रश्न पंच्याननबे यदि प्रित्वी एवं अंत्रिक्ष के बीच से वायू मंडल को हटा हुआ माना जाए तो आस्मान का रंग कैसा होगा? A. नीला B. लाल C. सफेद D. काला उततर है D. काला प्रश्न च्याननबे प्रित्वी की परिधी है A. 35,000 किलोमीटर B. 40,000 किलोमीटर C. 45,000 किलोमीटर D. 47,050 किलोमीटर उत्तर है B. 40,075 किलोमीटर प्रश्न स्ताननबे किस तिथी को उत्तरी गोलार्द में सबसे लंबा दिन होता है A. 21 जून B. 22 दिसंबर C. 23 सितंबर D. 21 मार्च उत्तर है A. 21 जून प्रश्न 98 किस तिथी को उत्तरी गोलार्द में सबसे छोटा दिन होता है A. 21 मार्च B. 21 जून C. 23 सितंबर D. 22 दिसंबर उत्तर है D. 22 दिसंबर प्रश्न निन्यानवे जुवों पर दिन की अवधी होती है A. 3 माह B. 6 माह C. 9 माह D. 12 माह उत्तर है B. 6 माह प्रश्न सो निमलिखित में से किस ग्रह का औसत घनत्व सबसे अधिक है A. ब्रहस्पती B. मंगल C. प्रिथवी D. बुध उत्तर है C. प्रिथवी प्रश्न 101 सर्व प्रथम प्रिथवी की त्रिजियम आपने वाला विद्वान कौन था A. टॉल्मी B. कॉपर निकस C. इरेटोस्थनीज D. गैलीलियो उत्तर है C. इरेटोस्थनीज प्रश्न 102 प्रिथवी का ध्रुवी व्यास उसके विश्वती व्यास से कितना कम है A. 25 किलोमीटर B. 43 किलोमीटर C. 80 किलोमीटर D. 30 किलोमीटर उत्तर है B. 43 किलोमीटर प्रश्न 103 प्रिथवी का विश्वती व्यास लगभग कितना है A. 12700 km, B. 12750 km, C. 12650 km, D. 12600 km उत्तर है B. 12750 km प्रश्न 104 प्रित्वी को उसके कालपनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? A. परिभ्रमण B. कक्षा C. घूनन D. इनमे कोई नहीं उत्तर है C. घूनन प्रश्न 105 प्रित्वी की अपनी कक्षा में गती है A. पश्चिम से पूर्व B. पूर्व से पश्चिम C. उत्तर से दक्षिण D. दक्षिण से उत्तर उत्तर है A. पश्चिम से पूर्व प्रश्न 106 प्रित्वी तथा सूरी के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है? A. उत्तर अयनांत B. दक्षिण अयनांत C. अपसौर B. उपसौर उत्तर है C. अपसौर प्रश्ण 107 रित्वे निमलिखित के कारण होती है? A. प्रित्वी घूंडन करती है B. सूर के चारो और प्रित्वी का परिक्रमण C. प्रित्वी का अक्ष से 6.6 डिगरी आनत है D. उपर्युक्त B. और C. दोनो उत्तर है B. सूर के चारो और प्रित्वी का परिक्रमण प्रश्ण 108 प्रित्वी से आकार में छोटे ग्रह हैं A. अरुन और मंगल B. वरुन और शुक्र C. शुक्र और मंगल D. वरुन और मंगल उत्तर है C. शुक्र और मंगल प्रश्न 109 निम्ण में से किसने पहली बार कहा कि पृत्वी गोल है A. अरिस्टोटल B. कॉपर निकस C. स्ट्रोबो D. इनमें से कोई नहीं उत्तर है A. अरिस्टोटल प्रश्न 110 प्रित्वी की धूरी है A. जुकी हुई B. उर्दवाधर C. चैतिज D. वक्रिय उत्तर है A. जुकी हुई प्रश्न 111 प्रित्वी के अत्रिक्त किस ग्रह पर वायू मंडल पाया जाता है A. बुध B. ब्रहस्पति C. शुक्र D. मंगल उत्तर है D. मंगल प्रश्न 112 लाल रंग का दिखाई देने वाला ग्रह है A. शुक्र B. शनी C. मंगल D. वरुन उत्तर है C. मंगल प्रश्न 113 प्रित्वी के अत्रिक्त किस ग्रह पर रितू परिवर्तल संभव है A. अरुण B. वरुण C. मंगल D. ब्रहस्पति उत्तर है C. मंगल प्रश्न 114 प्रित्वी के अत्रिक्त किस ग्रह पर मानो उपस्थिति की संभावना है A. मंगल B. बुध C. शुक्र, D. शनी, उत्तर है A. मंगल प्रश्न 115, प्रथम बार मंगल ग्रह पर उतरने वाला अंतरिक शियान है A. मीर, B. एडवेंचर, C. रोहडी, D. पाथफाइंडर, उत्तर है D. पाथफाइंडर प्रश्न 116, किसमें प्रित्वी के अलावा अन्य जीवन की संभावना है क्योंकि वहां का परियावरण जीवन के लिए बहुत अनकूल है A. ब्रहस्पती, B. मंगल, C. यूरोपा, D. चंद्रमा, उत्तर है B. मंगल प्रश्न 117, एक ग्रह के दिन का मान और उसके अक्ष का जुकाओ लगभग प्रित्वी के दिन और मान और जुकाओ के तुल्य है A. यूरेनस के विशे में, B. नेप्ट्यून के विशे में, C. शनी के विशे में, D. मंगल के विशे में उत्तर है D. मंगल के विशे में, प्रश्ण 118, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन है? A. फोबोस, B. डिमोस, C. लेडा, D. फोडिलिया, उत्तर है B. डिमोस, प्रश्ण 119, रात्री को आकाश में कौन सा ग्रह लाल दिखता है? A. बुध, B. मंगल, C. ब्रहस्पती, D. शनी, उत्तर है B. मंगल, प्रश्ण 120, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? A. बुद्ध, B. शुक्र, C. ब्रहस्पती, D. पृत्वी, उत्तर है C. ब्रहस्पती प्रश्न 121, ब्रहस्पती ग्रह पर लाल धब्बे किस संकेत के सुचक हैं? A. गैस, B. तरलपदार्थ, C. अशांत बादल, D. भूमी, उत्तर है C. अशांत बादल प्रश्न 122, संयुक्त राज अमेरिका ने किस ग्रह की खोज के लिए गैलीलियो नामक अंत्रिक्ष्यान भेजा था? A. मंगल, B. ब्रहस्पती, C. नेप्च्यून, D. शुक्र, उत्तर है B. ब्रहस्पती प्रश्न 122, मैगलन अभियान किस ग्रह से संबंदित है? A. मंगल, B. शनी, C. ब्रहस्पती, D. शुक्र, उत्तर है C. ब्रहस्पती प्रश्न 124, शुमेकर लेवी नो धूमके तु किस ग्रह से टक्राया था? A. शुक्र, B. मंगल, C. ब्रहस्पती, D. शनी, उत्तर है C. ब्रहस्पती प्रश्न 125, सूर के गिर्ध एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिक्तम समय लेता है? A. प्रिथ्वी, B. ब्रहस्पती, C. मंगल, D. शुक्र, उत्तर है B. ब्रहस्पती प्रश्न 126, सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह निम्न लिखित में से कौन है? A. टाइटन, B. मिरांडा, C. चंद्रमा, D. गैनीमीड, उत्तर है D. गैनीमीड, प्रिष्ट 273 प्रश्न 127, निम्न लिखित ग्रहों में से किसके चारों ओर वलय है? A. ब्रहस्पती, B. अरुण, C. वरुण, D. शनी, उत्तर है D. शनी प्रश्न 128, निम्न लिखित ग्रहों में से किस ग्रह के अधिक्तम संख्या में प्राक्रतिक उपग्रह है? A. नेप्शियून, B. शनी, C. यूरेनस, D. ब्रहस्पती, उत्तर है B. शनी प्रश्न 129, सौर मंडल के बड़े उपग्रहों में से एक टाइटन निम्न में से किस का उपग्रह है? A. ब्रहस्पती, B. शनी, C. यूरेनस, D. नेप्शियून, उत्तर है A. ब्रहस्पती प्रश्न 131, शनी ग्रह के कितने उपग्रह है? A. 5, B. 10, C. 12, D. 21, उत्तर है D. 21 प्रश्न 131, शनी ग्रह को सरुप्रथम किस खागोल शास्त्री ने देखा था? A. गैलीलियो, B. कॉपर्निकस, C. टॉल्मी, D. केपलर, उत्तर है A. गैलीलियो प्रश्न 132, नंगी आखो द्वारा दिखने वाला सबसे दूर का ग्रह है? A. ब्रहस्पती, B. शनी, C. यूरेनस, D. प्लूटो, उत्तर है B. शनी प्रश्न 133, शनी ग्रह के चारों और पाए जाने वाले वलियों की संख्या कितनी है? A. 6, B. 8, C. 10, D. 12, उत्तर है C. 10 प्रश्न 134, सौर मंडल का सबसे कम घनत वाला ग्रह है? A. अरून, B. वरून, C. प्रित्वी, D. शनी, उत्तर है D. शनी प्रश्न 135, सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन है? A. अरून, B. वरून, C. शनी, D. प्रित्वी, उत्तर है C. शनी प्रश्ण 136 शनी ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है A. टाइटन, B. एटलस, C. टेलस्टो, D. लापेट्स उत्तर है A. टाइटन प्रश्ण 137 निम्न में से किस ग्रह के चारों और इसपस्ट वला है A. यूरेनस, B. ब्रहस्पती, C. शनी, D. मंगल उत्तर है C. शनी प्रश्ण 138 यूरेनस की खोज किसने की थी A. हर्शेल, B. गैलेलियो, C. कॉपरनिकस, D. केपलर उत्तर है A. हर्शेल प्रश्ण 149 कौन सग्रह सरवाधिक गैसों से घिरा हुआ है A. ब्रहस्पती, B. प्लूटो, C. यूरेनस, D. वीनस उत्तर है C. यूरेनस प्रश्ण 140 यूरेनस के कितने उपग्रह है A. 15, B. 18, C. 10, D. 12 उत्तर है A. 15 प्रश्ण 141 पश्चिम की ओर भ्रमण करने वाला घ्रह है A. यम, B. अरुन, C. वरुन, D. शनी उत्तर है B. अरुन प्रश्ण 142 ओबेरान, टाइटेनिया, एरियल, अम्ब्रियल और विरांडा ये पाचो किस ग्रह के उपग्रह है A. ब्रहस्पती, B. अरुन, C. वरुन, D. मंगल उत्तर है B. अरुन प्रश्ण 143 अपनी धुरी पर सूरी की ओर अधिक जुकाओ के कारण निम्ण में से कौन सा ग्रह लेटा हुआ ग्रह के नाम से जाना जाता है A. ब्रहस्पती, B. शनी, C. अरुन, D. वरुन, उत्तर है C. अरुन प्रश्ण 144 यूरेनस सूरी के चारों और एक शक्कर कितने वर्षों में लगाता है A. 29 वर्ष, B. 48 वर्ष, C. 84 वर्ष, D. 92 वर्ष, उत्तर है C. 84 वर्ष प्रश्ण 145 अन्य ग्रहों की अपेक्षा व्यप्रीत दिशा में घूमने वाला ग्रह कौन है A. नेप्ट्यून, B. प्लूटो, C. यूरेनस, D. शनी, उत्तर है C. यूरेनस प्रश्ण 146 कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उसरजित करता है A. ब्रहस्पती, B. शुक्र, C. यूरेनस, D. वर्ष, उत्तर है D. वर्ष, उत्तर है D. वर्ष, उत्तर है A. नेप्ट्यून प्रश्ण 148 किस गैस की उपस्थिती के कारण वरुण ग्रह हरे रंका दिखाई देता है A. मिथेन, B. अमोनिय, C. नाइट्रोजन, D. हाइड्रोजन, उत्तर है A. मिथेन प्रश्ण 149 निमलिखित में से कौन से दो ग्रह सहोधर भाई के नाम से जाने जाते है A. बुद्ध और शुक्र, B. प्रित्वी और शुक्र, C. ब्रहस्पती और शनी, D. अरुण और वरुण उत्तर है D. अरुण और वरुण प्रश्ण 150 सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन है A. बुद्ध, B. शुक्र, C. मंगल, D. प्रित्वी उत्तर है D. प्रित्वी प्रश्ण 151 निमलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य और प्रित्वी दोनों से सरवाधिक दूरी पर इस्तित है A. बुद्ध, B. मंगल, C. नेप्च्यून, D. श्यनी उत्तर है C. नेप्च्यून प्रश्ण 152 वर्ष दीरगतम होता है A. श्यनी पर, B. ब्रहस्पति पर, C. नेप्च्यून पर, D. प्रित्वी पर, उत्तर है A. श्यनी पर प्रश्ण 153 सौर मंडल का वाहतम ग्रह कौन है A. प्रित्वी, B. यूरेनस, C. नेप्च्यून, D. श्यनी उत्तर है A. प्रित्वी प्रश्ण 154 यम अत्वा कुबेर की खोज सन 1930 में निम्ण में से किस खगोलग्य द्वारा की गई थी A. क्लाइट टॉमबैग, B. जॉन गैले, C. विलियम हर्शेल, D. जेम्स, P. हवल उत्तर है A. क्लाइट टॉमबैग प्रश्ण 155 निम्लिखित में से किस आकाशी पिंड को परिक्रमण और परिभ्रमण दोनों गती में बराबर समय लगता है A. चंद्रमा, B. बुध, C. शुक्र, D. शनी, उत्तर है A. चंद्रमा, प्रश्ण 156 कौन सा खगोली पिंड रात की रानी कहलाता है A. चंद्रमा, B. ब्रहसपती, C. मंगल, D. प्लूटो, उत्तर है A. चंद्रमा, प्रश्ण 157 प्रित्वी से दिखने वाली चंद्रमा की सतह, उसकी कुल सतह का कितना प्रतिशत है A. 33 प्रतिशत, B. 69 प्रतिशत, C. 79 प्रतिशत, D. 70 प्रतिशत, उत्तर है B. 69 प्रतिशत प्रश्ण 158 क्लेवियस निमलिखित में से क्या है A. ब्रहस्पति ग्रह का उपग्रह, B. चंद्रमा पर इस्थित सबसे बड़ा क्रेटर, C. जलमार्क से संपून ग्लोब का सरुप्रथम चक्कर लगाने वाला इटली का नाविक, D. उपर्युक्त में से कोई नहीं उत्तर है, B. चंद्रमा पर इस्थित सबसे बड़ा क्रेटर, प्रश्ण 169 प्रित्वी एवं चंद्रमा के बीच इस्थित अंतरिक्ष को किस नाम से जाना जाता है A. अंता अंतरिक्ष, B. वाह अंतरिक्ष, C. सिसलुनर, D. इनमें से कोई नहीं उत्तर है, C. सिसलुनर, प्रश्ण 169 निमलिखित में से कौन सूरी का ग्रह नहीं है A. बुद्ध, B. शुक्र, C. चंद्रमा, D. नेप्च्यून, उत्तर है, C. चंद्रमा, प्रश्ण 161 शांत समुद्र और तूफानों का महासागर निम्न में से कहां इस्थित है A. चंद्रमा, B. वरुण, C. ब्रहस्पती, D. शनी, उत्तर है, A. चंद्रमा प्रश्ण 163 C. ओफ, ट्रंक्विलिटी कहां पर है A. प्रित्वी, B. सूर्य, C. जुपिटर, D. चंद्रमा, उत्तर है, D. चंद्रमा प्रश्ण 164 चंद्रमा प्रित्वी का एक चक्कर कितने दिनों में लगाता है A. लगभग 128.1 दिन, B. लगभग 30.2 दिन, C. लगभग 27.3 दिन, D. लगभग 28.3 दिन उत्तर है, C. लगभग 27.3 दिन, प्रिष्ट 274 प्रश्ण 165 चंद्रमा से प्रित्वी तक प्रकाश के पहुचने में लगने वाला समय है A. एक सकंड, B. एक सकंड से कम, C. दो सकंड से अधिक, D. दो सकंड से कम, उत्तर है, D. दो सकंड से कम प्रश्ण 166 निमलिकित में से किस आकाशी पिंड को प्रित्वी पुत्र कहा जाता है A. बुद्ध, B. शुक्र, C. चंद्रमा, D. मंगल उत्तर है, C. चंद्रमा प्रश्ण 166 C. ओफ, ट्रॉंकिलिटी इस्थित है A. दक्षिनपूर्व अफ्रीका में B. रूस के पश्चिमी तट पर C. चंद्रमा पर D. भारत के पश्चिमी तट पर उत्तर है, C. चंद्रमा पर प्रश्ण 168 आकाश का सबसे चमकदार तारा है A. प्रोक्सिमा सेंचुरी B. बर्नॉर्ड C. नेबूला D. सिरियस उत्तर है, D. सिरियस प्रश्ण 179 हैली धूम केतु का आवर्थ काल होता है A. चाचट वर्ष B. चियासी वर्ष C. चियासी वर्ष D. चियाननबे वर्ष उत्तर है B. चियासी वर्ष प्रश्ण 170 प्रित्वी को छोड़ कर प्रित्वी के सरवाधिक निकट इस्थित तारे के प्रकाश को प्रित्वी तक पहुचने में कितना समय लगता है A. चार दशमलो पाँच घंटा B. चार दशमलो पाँच दिन C. चार दशमलो पाँच माह D. चार दशमलो पाँच वर्ष उत्तर है D. चार दशमलो पाँच वर्ष प्रश्ण 171 मंगल एवं ब्रहस्पति ग्रहों के मध्य सूर्य की परिक्रमा करने वाले खागोली पिंड को कहते हैं A. धूमकेतु B. उलकापिंड C. उलका D. चुद्र ग्रह उत्तर है D. चुद्र ग्रह प्रश्ण 172 चुद्र ग्रह जिन ग्रहों के बीच पाए जाते हैं वे हैं A. मंगल और शुक्र B. ब्रहस्पति और शनी C. मंगल और ब्रहस्पति D. शनी और अरुन उत्तर है C. मंगल और ब्रहस्पति प्रश्ण 173 सर्व प्रथम खोजा हुआ चुद्र ग्रह है A. सिरस B. पलास C. जूनो D. वेस्टा उत्तर है A. सिरस प्रश्ण 174 धूम केतु की पुछ सूर्य से परे दिश्ट होती है क्योंकि A. जैसे जैसे धूम केतु सूर्य के चारो और घूर्णन करता है वैसे वैसे उसका हलका द्रविमान केवल अब केंद्री बल के कारण दूर छिप्त हो जाता है B. जैसे जैसे धूम केतु घूर्णन करता है उसका हलका द्रविमान उसकी पुछी की दिशा में इस्थित किसी तारे द्वारा आकर्शित हो जाता है C. सूर्य द्वारा उत्सरजित विकरण धूम केतु पर भैज दाब डालता है जिससे उसकी पुछी सूर्य से दूर छिप्त हो जाती है D. धूम केतु की पुछ सदव A की ही अभी विन्यास में रहती है C. सूर्य द्वारा उत्सरजित विक्रण धूम केतु पर भैज़ दाब डालता है जिससे उसकी पुछ सूर्य से दूर छिप्त हो जाती है प्रश्न 175 चुद्र ग्रहों के विशे में निमलिखित कत्रों पर विचार कीजिए A. चुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले विभिन आकारों के चट्टानी मलवे है B. अधिकाश चुद्र ग्रह छोटे हैं किन्तु कुछ का व्यास 1000 किलो मीटर तक बड़ा है C. चुद्र ग्रहों की कक्षा ब्रहस्पती और शनी की कक्षाओं के मध्य इस्थित है उत्तर A. और B. सही है अर्थात A. चुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले विभिन आकारों के चट्टानी मलवे है B. आधिकाश चुद्र ग्रह चोटे हैं किन्तु कुछ का व्यास 1000 किलो मीटर तक बड़ा है प्रश्न 176 सूर्य ग्रहन होता है जब A. सूर्य चंद्रमा और प्रित्वी पर त्रिकोन बनाते है B. प्रित्वी की परचाई चंद्रमा पर पढ़ती है C. चंद्रमा प्रित्वी और सूर्य के मध्य आजाता है और सूर्य पूरी तरह इसपस्ट दिखाई नहीं देता है D. सूर्य चंद्रमा और प्रित्वी के बीच आजाता है उत्तर है C. चंद्रमा प्रित्वी और सूर्य के मध्य आ जाता है और सूर्य पूरी तरह इस पश्ट दिखाई नहीं देता है प्रश्ण 187 पून्द सूर्य ग्रहन के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है A. किरीट B. प्रकाश मंडल C. वर्ण मंडल D. इन में से कोई नहीं उत्तर है A. किरीट प्रश्ण 178 सूर्य ग्रहन निमलिखित में से किस इस्थिती में पढ़ता है A. जब पृत्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा आ जाता है B. जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृत्वी आ जाती है C. सूर्य चंद्रमा तथा प्रिथ्वी समकोन पर इस्थित होते हैं D. इसका कोई निश्चित समय नहीं है उत्तर है A. जब प्रिथ्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा आ जाता है सूर्य ग्रहण की इस्थिति पाई जाती है अ. जब पृत्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आ जाती है अर्थात अ. जब पृत्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आती है सी. जब अमावस्या का दिन होता है प्रशन 180 एक कैलेंडर वर्ष में अधिक से अधिक कितने ग्रहन हो सकते हैं A. 5 B. 7 C. 9 D. 11 उत्तर है B. 7 प्रश्ण 181 डायमंड रिंग की घटना होती है A. प्रतेक पुनिमा के दिन B. प्रतेक अमावस्या के दिन C. सूरी ग्रहन के दिन D. चंद्र ग्रहन के दिन उत्तर है C. सूरी ग्रहन के दिन प्रश्ण 182 सिजगी है A. सूरी प्रित्वी तथा चंद्रमा की A की ही सीधी रेखा में इस्थिती B. सूरी तथा चंद्रमा के बीच प्रित्वी की इस्थिती C. सूर्य के A की ही ओर सूर्य तथा चंद्रमा की इस्थिती D. सूर्य चंद्रमा और प्रित्वी की समकोडिक इस्थिती उत्तर है A. सूर्य प्रित्वी तथा चंद्रमा की A की ही सीधी रेखा में इस्थिती प्रश्ण 183 चंद्र ग्रहन का कारण है A. प्रित्वी एवं सूर्य के बीच चंद्रमा का आना B. प्रित्वी एवं चंद्रमा के बीच सूर्य का आना C. सूर्य एवं चंद्रमा के बीच प्रित्वी का आना D. उपर्युक्त में सभी उत्तर है C. सूर्य एवं चंद्रमा के बीच प्रित्वी का आना प्रश्ण 184, चंद्र ग्रहन घटित होता है A. अमावस्या के दिन, B. पूर्णिमा के दिन, C. अर्ध चंद्र के दिन, D. उपर्युक्त A और B. उत्तर है B. पूर्णिमा के दिन प्रश्ण 185, सूची 1 को सूची 2 के साथ सुमेलित कीजिये, तथा सूचीयों के नीचे दिये गए कूट को प्रयोग कर सही उत्तर चुनिये सूची 1, विशेश लक्षण A. सौर मंडल का सबसे चोटा ग्रह, B. सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह, C. सौर मंडल में सूरि से दूसरे इस्थान पर का ग्रह, D. सूरि से सबसे दूर ग्रह, सूची 2 ग्रह उत्तर है निमलिखित में से किसे शुक्र ग्रह कहते हैं? A. प्लूटो B. जुपिटर C. वीनस D. मार्स उत्तर है C. वीनस फ्रिष्ट 275